ding dong cake एक चॉकलेट मॉइस्ट लाइट cake होता है, जो खाने में तो बहुत ही डिलीशियस लगता है। ये cake आज हम बनाएँगे कुछ अलग frosting के साथ। ये एकदम क्रीमी frosting है इसका और एकदम डिफरेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ding dong cake. अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो यहाँ पे आप जो लाल बटन देख रहे हो सब्सक्राइब का, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए और जो बाजू में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। इससे क्या होगा, मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँगी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम बिना ओवन के cake बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़ी सी कढ़ाई ली है और उसके अंदर यहाँ पे नमक डाला है और ये नमक मैंने पहले भी यूज़ किया हुआ है। इसके बाद हम क्या करेंगे, जो ढक्कन है उसको ढकने के बाद उसको प्री हीट करने के लिए छोड़ देंगे मीडियम आंच पे 10 मिनट के लिए। और हम cake का बैटर तैयार कर ले, कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा बाउल लिया है, उसके अंदर एक बड़ा सा कप मैंने मैदा डाला है, आधा कप मैंने पीसी हुई चीनी डाली है और पाँच बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने कोको पाउडर यूज़ किया है। एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर डाला है, आधी छोटी चम्मच यहाँ पे बेकिंग सोडा डाला है और थोड़ा सा यहाँ पे पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड किया है। इन सबको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। अच्छी तरह से इन सबको मिलाने के बाद यहाँ पे एक चौथाई कप मैंने तेल डाला है। ये तेल सरसों का नहीं है, ये बिना स्मेल वाला तेल है, इसमें कोई भी टेस्ट नहीं है, फ्लेवर नहीं है। उसके बाद यहाँ पे हमने आधी छोटी चम्मच वनीला एसेंस डाला है, इससे cake का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इसके ऊपर मैंने डाला है एक कप पानी डाला है। धीरे धीरे हम पानी डालते जाएंगे और बैटर तैयार करते जाएंगे। तो थोड़ा सा पानी पहले डाल दीजिए, उसके बाद इसको मिक्स कर लीजिए और फिर से थोड़ा सा पानी ऐड करिए और इसको मिक्स करिए और एक अच्छा सा स्मूथ सा बैटर हम यहाँ पे तैयार कर लेंगे। बिना अंडों का cake बना रहे हैं तो इसमें हम वाइट विनेगर का उपयोग कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी चम्मच वाइट विनेगर ऐड किया है और विनेगर डालने के बाद इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारा जो cake का बैटर हमें चाहिए था एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला हमें मिल चुका है। आप इसी तरह से स्मूथ बैटर cake का तैयार कर लीजिए। तो बस cake का बैटर तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे दूसरी तरफ मैंने cake टिन लिया है।
ये cake टिन सिक्स इंच का है और इसको मैंने तेल डाल के अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है और उसके ऊपर थोड़ा सा मैदा भी डस्ट किया है और मैदे को भी हमने पूरे cake टिन में फैला दिया है और जो एक्स्ट्रा मैदा हो वो हम इसमें से निकाल देंगे। तो इसे इन सबसे क्या होगा कि हम जब cake को बेक करेंगे तो हमारी cake इसमें नीचे से चिपकेगी नहीं और इजीली ये डिमोल्ट हो जाएगी। तो आप यहाँ पे जो cake का बैटर था उसको मैंने cake टिन में डाल दिया है और अच्छी तरह से छः सात बार इसको टैप करना, क्योंकि इसमें जो एयर बबल्स होंगे वो निकल जाएंगे। तो बस टैप कर लीजिए और उसके बाद जो हमने कढ़ाई प्री हीट की थी उसके अंदर cake टिन को हम रख देंगे। तो प्री हीटेड कढ़ाई है तो cake भी अच्छी तरह से ओवन जैसा ही बनेगा इसमें। तो कढ़ाई में जो cake टिन है वो रखने के बाद उसका ढक्कन ढक दीजिए और फिर से हम cake को अच्छी तरह से पकाएंगे। तो हम यहाँ पे cake को पहले पंद्रह मिनट के लिए एकदम मीडियम हीट पे पकाएंगे। उसके बाद तीस से पैंतीस मिनट तक उसको मीडियम सॉरी लो फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे। तो हमारा cake बिना ओवन के कढ़ाई में भी इजीली बहुत ही अच्छा पक जाता है। तो आप टूथपिक की मदद से या चाकू की मदद से भी चेक कर सकते हो। तो हमारा जो टूथपिक था वो भी एकदम क्लियर आया है। इसका मतलब है कि cake बीच में से भी पक चुका है और पूरा cake अच्छी तरह से पक चुका है। तो कढ़ाई में से निकालने के बाद हमने cake को ठंडा होने के लिए रख दिया है। जब तक cake ठंडा हो रहा है तब तक हम cake की frosting तैयार करेंगे। तो उसके लिए एक पैन लिया है, उसके अंदर तीन चौथाई कप दूध डाला है, दो बड़े चम्मच यहाँ पे मैदा डाला है और अच्छी तरह से मैदे और दूध को अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। उसके बाद ही हम गैस चालू करेंगे। तो गैस ऑन करने के बाद हम इसको छः से सात मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे हम पकाएंगे। जैसे जैसे ये पकता जाएगा ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा और छः से सात मिनट के बाद आप देख पाओगे कि ये एकदम बिल्कुल एक पेस्ट जैसा बन चुका है। तो हमें मैदे को अच्छी तरह से दूध में पकाना है, बस यही frosting का एक भाग है। तो अच्छी तरह से हम इसे पका लेते हैं और इसको जब भी आप पकाओ तब उसको चलाते रहना, वरना वो चिपक जाने के भी चांसेस रहते हैं। तो छः से सात मिनट के बाद आप देख सकते हो कि ये एकदम इकट्ठा हो चुका है, आटा और दूध अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और एकदम पेस्ट जैसा बन चुका है। तो बस हम यहाँ पे गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और उसको एक साइड रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल लिया है और उसके अंदर मैंने यहाँ पे बटर लिया है। ये बटर थोड़ा रूम टेम्परेचर वाला है, तो हमें बस इस बटर को बहुत ही अच्छी तरह से फेंटना है, बीट करना है। आपके पास ऐसे हैंड इलेक्ट्रिक बीटर हो तो आप उससे भी कर सकते हो, वरना विस्कर से भी आप कर सकते हो। तो बस इस बटर को हमें दो से तीन मिनट तक इसको बीट करना है अच्छी तरह से।
तो दो तीन मिनट हो चुके हैं, उसके बाद यहाँ पे हम पीसी हुई चीनी डालेंगे। तो ये थ्री फोर्थ कप पीसी हुई चीनी है जिसे मैंने घर पे ही पीसा है। जब भी आप चीनी इसमें डालेंगे तो आप क्या करिए, हैंड बीटर को चालू ऑन मत करिए, उससे पहले इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, वरना चीनी इधर उधर फैल सकती है, उड़ सकती है। तो अच्छी तरह से उसको मिक्स कर लीजिए, उसके बाद ही इसे ऑन करिए। तो फिर से हमें इसको फिर से दो तीन मिनट के लिए बीट करना है, जब तक चीनी और बटर इसमें अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए और थोड़ा सा ये क्रीमी टेक्सचर ना आ जाए। तो अच्छी तरह से इसे बीट कर लीजिए। तो दूध और जो मैदा था उसका जो मिक्सचर पेस्ट तैयार किया था वो हम यहाँ पे डाल देंगे बटर में और उसको फिर से हम दो मिनट के लिए बीट करेंगे जब तक ये एकदम क्रीमी ना हो जाए, एकदम स्मूथ हमें ये फ्रोस्टिंग तैयार करनी है। तो दो मिनट के लिए आप इसे अच्छी तरह से बीट कर लीजिए। तो यहाँ पे जो बटर था अच्छी तरह से बीट हो चुका है, आप देख सकते हो इसमें स्टेप भी आ चुके हैं। तो बस हमें इसे ज़्यादा इसे बीट नहीं करना है, अच्छी तरह से ये बीट हो चुका है। और आगे मैंने क्लिप मेरी एक मिस हो चुकी है, उसमें मैंने एक छोटी चम्मच वनीला एसेंस भी ऐड किया था। तो आप यहाँ पे ज़रूर वनीला एसेंस भी ऐड करके उसको एक बार मिक्स कर लेना। अब हम वो जो बटर हमने फ्रोस्टिंग तैयार किया था उसको थोड़ी देर के लिए हम फ्रिज में रख देंगे जब तक यहाँ पे हम cake के लेयर नहीं कर लेते। तो यहाँ पे cake को मैं डीमोल्ड कर रही हूँ और उसको दो लेयर में मैंने डिवाइड किया है। तो ये आप देख सकते हो कि ये जो cake टिन था उसमें चिपका भी नहीं है cake और एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी cake तैयार हो चुका है। तो बस हमें यहाँ पे इसको लेयर में डिवाइड करना है। बिना अंडे और बिना ओवन के भी हम घर पे बहुत अच्छी तरह से cake तैयार कर सकते हैं। और ऐसे ही बहुत सारे cake की रेसिपी भी मेरी चैनल पे है। बिना नोज़ल के भी आप cake को कैसे ऊपर से डेकोरेट कर सकते हो, वैसा भी वीडियो मैंने अपने चैनल पे डाला हुआ है। तो आप ज़रूर एक बार मेरी चैनल पे जाके cake के और भी वीडियो देख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दो लेयर में cake को डिवाइड कर लिया है। तो हमने जो बटर frosting तैयार की थी उसको मैंने एक पाइपिंग बैग में भर लिया है और उसकी मदद से ही हम जो हमारा cake स्पंज था फर्स्ट लेयर उसके ऊपर मैं इसे स्प्रेड कर रही हूँ। आपके पास पाइपिंग बैग ना हो तो आप चम्मच की मदद से या स्पैचुला हो तो स्पैचुला की मदद से भी आप इसे स्प्रेड कर सकते हो। आपके पास पैलेट नाइफ हो तो उसकी मदद से भी अच्छी तरह से फैला सकते हो। बट आप जब पाइपिंग बैग में भर के इस तरह से कोई भी फ्रोस्टिंग को cake के ऊपर अप्लाई करोगे, स्प्रेड करोगे तो वो एक अच्छा सा लेयर बनेगा और जब आप cake कट करोगे तो वो लेयर भी अच्छी तरह से उसमें cake में उभर के आएँगे, दिखेंगे बहुत अच्छा। तो बस इसी तरह से मैंने पाइपिंग बैग की मदद से इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लिया है और पैलेट नाइफ की मदद से अच्छी तरह से ऊपर से स्मूथ लेयर तैयार कर रहे हो। तो बस आप इसके बाद इसके ऊपर हम जो सेकंड स्पंज है हमारा लेयर cake का वो रख देंगे। ये जो हमने डिफरेंट तरह की frosting तैयार की है, एक बार ज़रूर इस तरह की frosting के साथ ये ding dong cake बनाइएगा। ये आपको रियली बहुत ही अच्छा टेस्ट में लगेगा और एक अलग ही टेस्ट मिलेगा आपको और बहुत अच्छा लगेगा। तो ज़रूर एक बार इसे ट्राई करना। तो यहाँ पे जो दूसरा लेयर था स्पंज cake वो भी हमने यहाँ पे रख दिया है। तो बस आप देख सकते हो एक सैंडविच cake हो उस तरह का ये दिख रहा है। तो अब हम यहाँ पे चॉकलेट गनाश तैयार कर रहे हैं। इसके लिए एक सॉस पैन में मैंने पानी उबाला है और एक बड़े से बाउल के अंदर मैंने 120 ग्राम डार्क चॉकलेट कंपाउंड ली है। तो यहाँ पे चॉकलेट कंपाउंड को हम थोड़ा सा पिघलाएंगे, उसके बाद 120 ml whipping cream डाल देंगे और इन दोनों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे जब तक हमारी चॉकलेट है वो क्रीम में मिक्स ना हो जाए। तो यहाँ पे गैस की आंच हमें एकदम धीमी रखनी है और धीमी आंच पे ही हमें चॉकलेट को इस क्रीम में मेल्ट करना है। तो अच्छी तरह से इस तरह से चलाते जाइए तो चॉकलेट भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाएगी और हमारा जो गनाश है वो रेडी हो जाएगा। तो गनाश को हम थोड़ा शाइन देने के लिए इसके अंदर एक चम्मच मैंने बटर डाला है। बटर डालने से गनाश हमारा थोड़ा सा शाइन देगा। तो बस बटर डालने के बाद अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लीजिए और यहाँ पे गैस की आंच आप बंद कर दीजिए और उसको लगातार चलाते जाइए और इसको हमें थोड़ा सा ठंडा होने देना है, उसके बाद ही हमें cake के ऊपर इसे डालना है। तो अच्छी तरह से गनाश हमारा ठंडा हो जाए उसके बाद मैंने इसे पाइपिंग बैग में भर लिया था। उसके बाद मैंने क्या किया था कि cake को एक स्टैंड के ऊपर रख दिया था और स्टैंड को स्टैंड के नीचे एक प्लेट रखी थी। उसके बाद ही मैंने ये चॉकलेट गनाश है उसको cake के ऊपर पोर किया था। तो अच्छी तरह से चारों ओर हमें गनाश को पोर करना है और पूरी cake को हमें कवर कर लेना है। इसके बाद हम इस तरह से थोड़ा सा स्टैंड को हिलाएंगे, इसे क्या होगा जो एक्स्ट्रा गनाश है वो प्लेट में चला जाएगा। और उसके बाद हमें इस cake को 15 मिनट के लिए फ्रीज़ में रखना है। 15 मिनट के बाद बिल्कुल गनाश इस cake के ऊपर सेट हो जाएगा। उसके बाद आप चाहो उस तरह से cake को गार्निश कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने वाइट चॉकलेट चिप्स और डार्क चॉकलेट चिप्स से इसे डेकोर किया था। आप देख पाओगे ये cake बहुत ही सॉफ्ट बना था और खाने में तो ये बिल्कुल यम लग रहा था। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना घर पे। और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर करना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.